मद्धपदे 36 गटो राजिस्थान में हार क्या मिली विपक्षी पार्टियां और उनके खेरख्वा अपना विवेक की खुब हैटे हैं वो दोजा 24 की अपनी तैप अराजे से इस कदर भहबित हो गएं कि उन्होंने एक बार फिर ईवियम का कटराग अलापना शुरू कर दिया है इस तरह के प्रलाप को दिखते हुए ही साल दोजा 17 में चुनाव आयोग में सब भी पार्टियों के प्रतिनिद्यों और पेशिवरों का आवान किया था कि वे आयोग के दफ्तर में आएं और मशीन को हैक करके दिखाएं मगर तब किसी ने उस चुनावती को कुबूल नहीं किया और उसके बाद हुए दरजन और चुनाव में भिंधिन पार्टियों को कामियाभी मिली दिलचपस यह है कि जीतने के बाद उन्हें मशीन में कोई कमी नज़र नहीं आई उन्होंने पूरे मजे से सत्ता का सुख भोगा और अब जब जनता ने उनसे सत्ता छीन ली तो एक बार फिर वही दल विलाप करने लगे हैं यह तो कहीं से परिपक्व आच्रण नहीं हुआ मैं तो चुनावायोक से गुजारिश करूँगा कि ऐसे नेताओं को चुनाव लड़ने से ही रोग दिया जाए क्योंकि वे निर्वाचन की शुचीता को लोगों की निगा में संदिक बना रहे हैं ऐसे लोग अकसर यही सवाल दोराते रहते हैं कि दुनिया के तमाम बड़े वस्षफल लोकतंत्र में बैलेट पेपर का अस्तमाल होता है तो हम क्यों EVM की जित पाले हुए हैं क्या इन भोले लोगों को यह नहीं पता कि उन तमाम देशों में जितनी अबादी वोट करने के लिए मद्दान के इंद्रों तक आती है वो हमारे यूपी बिहार के वोटरों की संक्या से भी कम है हमारे यां वोटरों की संक्या 91 करोड से जादा है इन में से ज़ादा से ज़ादा लोगों को मद्दान प्रक्रिया का हिस्सा बनाने में ही भारती लोकतन की सफलता है और यदि बैलेट पेपर से ये काम होगा तो इसका नकारात्मक प्रभाव मद्दान पतिशत पर पड़ेगा फिर इसके लिए काफी कागस की भी ज़रोत पड़ेगी जो परियवन के अनुकूल नहीं होगी उपक्षी पार्टियों और आनिताओं को एवियम का रोना छोड़ का जन्ता के बेच अपनी पैट बनानी चाहिए जब उन्होंने इतना बड़ा गटी जोड़ बनाये हैं और वे भाजपके खिलाफ एक उमीदवार देने की रन्निती बना रहे हैं तब कोई चोर दरवाजा क्यों खोच रहे हैं उनके पास मुद्दों की कोई कमी तो नहीं विरुज़कारी, महंगाई, किसानों की बधाली, ब्रिष्टा चार, संपरदाइकता जैसे इतने मुद्दे हैं तो उस पर वे वोटरों को कायल करें सच तो ये है कि उनके पास मेंदर मोदी जैसा कोई अच्छा वक्ता नहीं है जो जन्ता से कनेक्ट हो सके इसलिए हार की सूरत में चेहरा बचाने के लिए ये दल, इवियम का एक महरा पहले से त्यार करना चाते हैं आज के लिए इतने हुजादा खबरों के लिए देखते रहिए वीनेशन न्यूस